वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों वर्ल्ड ज्योग्राफी में आज पूरी मार्च का मैं आपको जो भी प्लेसेस न्यूज़ में रहे मार्च 2024 का, अभी अब जब अप्रैल खत्म होगा तब अप्रैल का देखेंगे। प्लेस इन न्यूज़ जो वर्ल्ड में भी है और प्लेस इन न्यूज़ जो इंडिया में आज पूरा देखेंगे मैप के साथ, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्चर रहने वाला है, ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये देश हैं, सबसे पहले कैसे पढ़ना है ये देश और इनकी राजधानियाँ भी पढ़ेंगे और जो इंपॉर्टेंट जानकारियाँ होंगी वो भी देखेंगे, मैप भी देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले शुरू कर रहे हैं फ्रांस से। फ्रांस की राजधानी क्या है दोस्तों? फ्रांस की राजधानी पेरिस है। क्या है राजधानी फ्रांस की? Paris. France become the only country to make abortion और कॉन्स्टिट्यूशनल राइट। मेरे हिंदी भाई समझ लें, फ्रांस पहला देश बन गया है ऐसा जिसने अबॉर्शन को एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट बना दिया है। क्या बना दिया है? अबॉर्शन कराना एक संवैधानिक अधिकार बना दिया है। अब फ्रांस का मैप देख लीजिए, ये है फ्रांस, देखिए इधर अटलांटिक ओशन है, किससे बॉर्डर शेयर कर रहा है? स्पेन से बॉर्डर शेयर कर रहा है। इटली है, स्विट्ज़रलैंड है, इधर आपका लग्जमबर्ग छोटा सा है और ये बेल्जियम है, ठीक है। फ्रांस की राजधानी क्या है? पेरिस है। अब फ्रांस से रिलेटेड एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको याद रखनी चाहिए कि यहाँ पे पायरनीज पर्वत हैं जो इन दोनों के बीच में बॉर्डर बनाते हैं। कौन से? पायरनीज पर्वत श्रृंखला है, पायरनीज, ठीक है। तो पायरनीज माउंटेन कहाँ है? फ्रांस और स्पेन के बीच बॉर्डर बनाते हैं। फ्रांस की राजधानी है पेरिस। फ्रांस क्यों न्यूज़ में है? क्योंकि एबॉर्शन को यानी गर्भपात को कॉन्स्टिट्यूशनल राइट बना दिया है, ठीक है। अब देखते हैं बेल्जियम बहुत इंपॉर्टेंट है, बेल्जियम भी न्यूज़ में क्यों आ गया है तो वो देख लेते हैं। Belgium has become the first country in Europe to recognise ecocide as a national as well as international crime. तो एक नया वर्ड आया है न्यूज़ में, कौन सा? इकोसाइड। क्या होता है इकोसाइड भैया? इकोसाइड क्या होता है? देखिए सी है, सॉरी, इकोसाइड होता है जब, ध्यान से सुनिएगा, जैसे आप हैं, आप कुछ ऐसा कर रहे हैं कि पर्यावरण की माँ बहन करे दे रहे हैं, पर्यावरण को इतना ज़्यादा नुकसान कर रहे हैं, पर्यावरण को इतना ज़्यादा प्रदूषित कर रहे हैं, तो अब बेल्जियम ने ऐसा कर दिया है, एक क्राइम बना दिया इसको, इंटरनेशनल क्राइम है। अब क्राइम का मतलब तो ये होता है कि उसमें सज़ा भी होगी प्लस फाइन भी लगेगा। भाई सिविल क्राइम होता है जिसमें सिर्फ फाइन लगती है, ज़्यादा सज़ा नहीं होती है। क्राइम का मतलब अब सज़ा होगी। अगर आप पर्यावरण को प्रदूषण करेंगे, पर्यावरण को दूषित करेंगे, तो यानी लोगों की जान खतरे में डालेंगे, तो इकोसाइड का क्राइम आप पे लगेगा और आपको जुर्माना देना पड़ेगा। किसने करा है? बेल्जियम ने ये चीज़ कर दी है। बेल्जियम की राजधानी क्या है? ब्रुसेल्स है। क्या है? ब्रुसेल्स। मैप दिखाता हूँ। अब बेल्जियम की राजधानी क्या है? बेल्जियम, ये देखिए आपको दिख रहा है ना, फ्रांस और इसके बीच में नीदरलैंड है, जर्मनी, लग्जमबर्ग, यहाँ पे इंग्लिश चैनल है। बेल्जियम की राजधानी है ब्रुसेल्स। क्या है? ब्रुसेल्स, है ना, ब्रुसेल्स, याद रखिएगा। क्यों न्यूज़ में आया बेल्जियम? इसने इकोसाइड को क्राइम बना दिया। फ्रांस क्यों न्यूज़ में आया? इसने गर्भपात यानी अबॉर्शन को कॉन्स्टिट्यूशनल राइट बना दिया। इसकी राजधानी ब्रुसेल्स, इसकी राजधानी पेरिस, ठीक है, ये देख लो।
अब अपना नया देश है स्वीडन। कौन? Sweden officially become 32 member of NATO. Sweden एक नया मेंबर बन गया, बत्तीसवां मेंबर बन गया है। तो स्वीडन आ जाता है न्यूज़ में इसको लेके, और नेटो भी न्यूज़ में आ गया। तो नेटो का हेडक्वार्टर वहीं है ब्रुसेल्स में, बेल्जियम में। नेटो का हेडक्वार्टर कहाँ है? ब्रुसेल्स में, बेल्जियम में। स्वीडन की कैपिटल क्या हो जाएगी? स्टॉकहोम। स्वीडन की कैपिटल क्या होगी? स्टॉकहोम। मैप देख लो, ये मैप देख लीजिए, ये दिख रहा है स्वीडन। इसकी राजधानी क्या है? स्टॉकहोम। राजधानी क्या है इसकी? स्टॉकहोम। ये देखिए, ठीक है। गल्फ ऑफ बोथानिया भी यहीं पड़ता है, Gulf of Bothnia, Baltic Sea यहाँ पड़ जाएगा, ठीक है। ये बाल्टिक सी है, तो ये बाल्टिक नेशन है, एस्टोनिया, लतीविया, लिथुआनिया, ठीक है। फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी है, नॉर्वे की ओस्लो है, अगर आसपास की भी पूछ ले तो। स्वीडन क्यों न्यूज़ में आ गया? क्योंकि इसने बत्तीसवां मेंबर बना है जो इसने नाटो को ज्वाइन कर लिया, ठीक है, याद रखिएगा। अब देखते हैं बेलारूस के बारे में। बेलारूस क्यों न्यूज़ में? क्योंकि फॉरेन मिनिस्टर जो है बेलारूस की पेड ऑफिशियल विजिट करी इंडिया पे, पेड ऑफिशियल विजिट, समझ रहे हो, इसलिए ये न्यूज़ में आ गया है। पेड ऑफिशियल विजिट करी है बेलारूस के फॉरेन मिनिस्टर ने इंडिया में, ठीक है। इसका राजधानी क्या है बेलारूस की? मिन्स्क है, मिन्स्क। इसका भी मैं आप दिखाता हूँ आपको, ये देखिए क्या है, ये है बेलारूस इसकी, और सॉरी बेल, ये तो बुल्गारिया है, माफ़ कीजिएगा, बेलारूस दे दिया मैंने, एक सेकेंड। ये है आपका देखिए बेलारूस है ना, इसकी राजधानी है मिन्स्क। ये कहाँ पे पड़ जाएगा? Latvia, Lithuania, Russia, Poland, Ukraine से बॉर्डर शेयर करता है रशिया से, इसलिए और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, है ना, तो इसको याद रखिएगा बेलारूस। अब यूक्रेन देख लेते हैं। यूक्रेन की राजधानी तो रटी होगी आपको, कीव है यूक्रेन की राजधानी। Russia claim capture of Avdiivka city after Ukraine withdraw from Kyiv city. तो आपसे ये पूछ सकता है कि भैया अवदीविका सिटी कहाँ पे? अवदीविका सिटी तो ये यूक्रेन में है। कहाँ पे है? यूक्रेन में अवदीविका सिटी। और यूक्रेन आपको ये पता ही है बॉर्डर शेयर करता है किससे, आप देख सकते हो, मालदोवा है, पोलैंड, स्लोवाकिया, हंगरी, रोमेनिया है, बेलारूस है और ये रशिया हो गया, ठीक है। इधर आपका ब्लैक सी आ जाएगा, सी ऑफ एजोव आ जाएगा, है ना, तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। क्या याद रखना? अदीविका सिटी। फिर अर्मेनिया आता है। Armenia has withdraw its participation from Russia led secretary bloc collective security treaty organisation. तो रशिया का जो सिक्योरिटी ब्लॉक है, जैसे नेटो है, ऐसे ही रशिया ने क्या बनाया? C S T O. C S T O क्या है? Collective security treaty organisation. NATO के अगेंस्ट में क्या है? Collective security treaty organisation. इससे विड्रॉ कर लिया है अर्मेनिया ने। अब सी एस टी ओ का हेडक्वार्टर क्या होगा? रशिया लेड करता है ना इसको, तो ऑब्वियसली मॉस्को में होगा। कहाँ पे है? मॉस्को में है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। अर्मेनिया का भी एक बार मैप देख लीजिए जरा। अर्मेनिया, इसकी राजधानी क्या है? येरेवन है। क्या है? येरेवन है। टर्की, जॉर्जिया हो गया आपका, अजरबैजान। सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ लैंड लॉक कंट्री है, ये जरूर याद रखो। कैसी कंट्री है? लैंड लॉक कंट्री। अभी तक कोई लैंड लॉक हमको मिली? बिल्कुल मिली। अभी हमने बेलारूस को देखा, लैंड लॉक थी। तो ऐसे ही अर्मेनिया भी कैसी है? लैंड लॉक कंट्री है, और येरेवन इसकी कैपिटल हो जाएगी, ठीक है। बेलारूस भी देखो कैसी थी, लैंड लॉक थी, मिन्स्क की राजधानी है।
बाकी अभी कोई लैंडलॉक नहीं मिली हमें। यूएई भी काफ़ी न्यूज़ में देखा आपने कैसे इतने ज़्यादा क्लाइमेट चेंज हुआ, बारिश भी हुई। और क्या इंपॉर्टेंट है, UAE was drop from jurisdiction under increase monitoring grey list of FATF, ठीक है। यूएई भी ग्रे लिस्ट की वजह से न्यूज़ में आ गया। अब यूएई की कैपिटल क्या है? अबू धाबी है। तो यूएई देख सकते हो आप कहाँ पे है, पर्शियन गल्फ की कंट्री है ये। सऊदी अरेबिया से बॉर्डर शेयर कर रही है और ओमान से बॉर्डर शेयर करती है, ठीक है। ओमान देखिए अब यहाँ पे भी थोड़ी सी टेरिटरी है, ठीक है। और अबू धाबी इसकी पूरा तो आइलैंड ही है वो पूरा समुद्र में, ठीक है। ओमान की मस्कट है, सऊदी अरेबिया की रियाद है, ठीक है। अब चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट देश पे, ऑस्ट्रेलिया। ये फिफ्थ मास ब्लीचिंग इवेंट हुआ यहाँ पे जो हिट कर रहा है ग्रेट बैरियर रीफ को आठ साल में। मतलब जो ग्रेट बैरियर रीफ है, अभी मैं आप दिखा रहा हूँ आपको, वो पूरा क्या हो रही है, डिस्ट्रॉय हो रही है। ये देखिए अब, ये है great barrier reef. Great barrier reef आपको कोरल के बारे में पता है कितने ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। ज़रा सा भी पोल्यूशन हुआ पानी में तो ये ब्लीचिंग यानी कोरल मरने लगते हैं। ज़रा सी भी धूप, टेम्परेचर वेरिएंट हुआ तो भी ये मरने लगते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो रहा है, कोरल ब्लीचिंग होने लगी है फिर से यहाँ ऑस्ट्रेलिया में, तो इसलिए न्यूज़ में ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है, याद रखिएगा। ये देखिए कितने प्यारे लगते हैं, कितना बढ़िया कलरफुल लगता है कोरल्स। अब नेक्स्ट देश देखते हैं बुल्गारिया। बुल्गारिया क्यों न्यूज़ में आया? क्योंकि इंडियन नेवी ने रेस्क्यू करा उसके हाईजैक, हाईजैक हो गया था जो बुल्गारिया का शिप रियोन। तो ये नाम याद रखिएगा, रियोन शिप जो है वो बुल्गारिया का था, हाईजैक हो गया था। इंडियन नेवी ने इसको रेस्क्यू करा, इंडियन नेवी ने इसको क्या करा, रेस्क्यू करा है, तो इसलिए ये न्यूज़ में आ गया, ठीक है। कौन सा शिप? रियोन बुल्गारिया का है ये। और देखिए बुल्गारिया कहाँ मैं आप देख सकते हो अब ये इसकी राजधानी है सोफिया। लैंड लॉक है, क्या ये लैंड लॉक है दोस्तों? नहीं, क्योंकि ब्लैक सी है यहाँ पे, और ब्लैक सी लेक नहीं है, ये सी ही है। क्यों? क्योंकि ये sea of Marmara, strait of Marmara से ये यहाँ से खुल जाता है, अजेरियन सी और मेडिटेरेनियन सी में जाता है, इसलिए ये बुल्गारिया लैंड लॉक नहीं माना जाता है, ठीक है। सोफिया इसकी राजधानी हो जाएगी। रोमानिया, सर्बिया इससे बॉर्डर शेयर करता है। बस राजधानी याद रख लोगे, न्यूज़ याद रख लोगे, इंपॉर्टेंट है, बात काम आ जाएगी, ठीक है। अब ब्राज़ील देखते हैं। ब्राज़ील में इंडिया और ब्राज़ील की पहली two plus two defence foreign ministry dialogue हुआ है, इंपॉर्टेंट है। किस देश के साथ पहला टू प्लस टू डिफेंस और फॉरेन मिनिस्टर मिलते हैं दोनों देशों के, तो इंडिया और ब्राज़ील के। और ब्राज़ील का मैप यही दिख रहा है आपको, और राजधानी ब्राज़ीलिया है। क्या है राजधानी? ब्राज़ीलिया। फिर आता है निकारागुआ, ये क्यों इंपॉर्टेंट हो गया है? A group of UN mandated expert said that Nicaragua president has committed systematic human right violation tantamount to crimes against humanity. मतलब ह्यूमन राइट वायलेशन कर रहे हैं वहाँ के कौन? प्रेसिडेंट निकारागुआ के। अब मैप दिखाता हूँ पहले आपको।
Born the 11th of November 1945.
ये देखिए मैप इसका निकारागुआ का आपके सामने है map. Costa Rica, Nicaragua, Honduras. Nicaragua की कैपिटल है मानागुआ। कहाँ है मानागुआ? कहीं लिखी होगी, ये देखिए निकारागुआ की कैपिटल क्या है? मानागुआ, ठीक है। अब यहाँ के प्रेसिडेंट पे जो क्लेम लगा है तो प्रेसिडेंट का नाम याद रख लो भाई, डैनियल ऑर्टेगा, डैनियल ऑर्टेगा, ठीक है, डैनियल ऑर्टेगा। ये पैसिफिक ओशियन आ जाएगा, इधर अटलांटिक ओशियन आ जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा दोनों तरफ से ओशियन से घिरा हुआ निकारागुआ। अब देखते हैं Haiti. Haiti is experience surge in gang violence as gang demand for resignation of PM. और देखिए इंडिया ने ऑपरेशन हैती इंद्रावती भी यहाँ पे चलाया, इसलिए और न्यूज़ में ये ऑपरेशन इंद्रावती पूछेगा इंडिया ने कहाँ चलाया था, तो हैती में इंडियन लोगों को निकाल के इवैक्यूएट करा था ऑपरेशन इंद्रावती से इंडिया ने, ठीक है। फ्रांस हम देख चुके, तो ये हो गया वर्ल्ड की important place in news. France, Belgium, Sweden, Belarus, Ukraine, Armenia, UAE, Australia, Bulgaria, Brazil, Nicaragua, Haiti. अब मैं ले रहा हूँ आपका एक टेस्ट, फिर इंडिया का प्लेस देखते हैं। फटाक से मुझे बताओ कमेंट में फ्रांस का कैपिटल, बुल्गारिया का कैपिटल, स्वीडन का कैपिटल, बेलारूस का कैपिटल। देखो राजधानी जो न्यूज़ में होती है वही आती है, सारी ना याद करनी ना पूछता है। यूक्रेन का कैपिटल, अर्मेनिया का capital, UAE capital, Australia, Bulgaria, Brazil, Nicaragua, Haiti. फटाक से बता दूँ, बता दिए, चलो मैं बताता हूँ। फ्रांस का कैपिटल पेरिस हो गया, बेल्जियम का ब्रुसेल्स हो गया, स्वीडन का स्टॉकहोम, बेलारूस का कैपिटल क्या हो गया, बेलारूस का कैपिटल हो गया मिन्स्क, यूक्रेन का कीव हो गया, आर्मेनिया का येरावन हो गया, UAE Abu Dhabi, Australia Canberra, Bulgaria का सोफिया, ब्राज़ील का ब्राजीलिया, निकारागुआ मानागुआ, हैती का क्या हो गया Port au Prince, Port au Prince, Port au Prince, Port au Prince, ठीक है। चलिए अब इंडिया के प्लेस इन न्यूज़ देखते हैं। अब इंडिया का देख लेते हैं प्लेस इन न्यूज़ जो कि इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं पटना से, बिहार। ये क्यों न्यूज़ में आ गया? क्योंकि इंडिया का first national dolphin research centre खुला है पटना में। First national dolphin research centre कहाँ खुला है? पटना में, तो इसको याद रखना है आपको, ठीक है। डॉल्फिन जो है एक्वेटिक एनिमल भी है भारत का, ठीक है, ठीक है, तो इसको भी याद रखना, नेशनल एक्वेटिक एनिमल भी है डॉल्फिन। फिर आता है सेला टनल, ये काफ़ी न्यूज़ में है। सेला टनल पूछ सकता है कहाँ पे है सेला टनल, तो सेला टनल आपको अरुणाचल प्रदेश में मिलेगी। Prime minister inaugurated strategically important Sela tunnel in Arunachal Pradesh, ठीक है, तो सेला टनल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखना, पूछ सकता है कहाँ है, अरुणाचल प्रदेश में है। अब अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल तो मैं नहीं बताऊंगा, तो आपको पता ही होगी यार भारत की कैपिटल। फिर आता है आपका पंडा वूला गुट्टा, पंडा वूला गुट्टा, ये तेलंगाना न्यूज़ में आ गया। कारण geological survey of India emphasise preserving geo heritage sites at Pandavula Gutta. तो पंडावुल्ला गुट्टा में जो हेरिटेज साइट्स है उसको जीएसआई क्या कर रही है, प्रिजर्व कर रही है। तो ये न्यूज़ में पंडावुला गुट्टा पूछ लेगा आपसे डायरेक्ट सवाल, पीसीएस प्रीलिम्स में पंडावुला गुट्टा कहाँ है, तेलंगाना में, ठीक है। फिर Kazhuveli watershed region, Kazhuveli watershed region ये कहाँ है, तमिलनाडु में। कहाँ है, Tamil Nadu. The Eri tank network is to be propose for nomination to the world monument fund watch 2025 programme. तो इतना याद रखो, कजुवेली वाटरशेड रीजन का है तमिलनाडु में, ठीक है। फिर आता है थोथुकुंडी, ये तमिलनाडु में, थोथुकुंडी ये पता ही होगा। PM laid the foundation stone of Kulasekarapattinam space port, किसका, कुलाशेखरापट्टिनम स्पेस पोर्ट कहाँ है, थोथुकुडी तमिलनाडु, थोथुकुडी तमिलनाडु, ठीक है। Hyderabad Telangana world economic forum centre for fourth industrial revolution inaugurate हुआ है। क्या हुआ है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का centre for fourth industrial revolution, ठीक है। फिर अब बात करते हैं अगर नागपुर की, नागपुर में क्या है? इंडिया का पहला first city specific zero carbon building action plan, India first city specific zero carbon building platform कहाँ लॉन्च हुआ है? नागपुर में हुआ है, ठीक है। तो ये भी नागपुर न्यूज़ में आ जाता है महाराष्ट्र का। फिर जो है गुना, गुना कहाँ है? मध्य प्रदेश में, याद रखना, पूछ सकता है डायरेक्ट सवाल, गुना कहाँ है? Madhya Pradesh. GAIL India limited setup India first small scale liquefied natural gas unit at Vijaypur Madhya Pradesh, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है, गुना इंपॉर्टेंट है ये। कोचरब आश्रम ये कहाँ है? अहमदाबाद में। कोचरब आश्रम अहमदाबाद, डायरेक्ट सवाल पूछेगा, सेला टनल, कोचरब आश्रम, तो कोचरब आश्रम है अहमदाबाद में। The first ashram establish by Mahatma Gandhi after coming to India from South Africa, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कोचरब आश्रम क्या क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि जब महात्मा गांधी 1915 में आते तो पहला आश्रम वो यही खोलते हैं, ठीक है। फिर जंतर मंतर उज्जैन का जो मध्य प्रदेश में है। Vikramaditya Vedic clock which is based on Indian Panchang calculation was inaugurated. क्या मिली हमें? Vikramaditya Vedic clock which is based on Indian Panchang calculation was inaugurated, ठीक है, इसकी कैलकुलेशन इनॉग्रेट करी है जंतर मंतर के उज्जैन मध्य प्रदेश में। तो ये था दोस्तों आज का लेक्चर, कैसा लगा कमेंट में बताओ। क्या ऐसा ही अप्रैल का, जनवरी का, और मतलब कहने का जब भी एग्जाम होगा उसके आठ महीने पहले का आपको करना होता है, तो क्या ये हर महीने मैं आपको प्लेस इन न्यूज़ करा दूँ? मैं आपके साथ कमेंट में ज़रूर बताइएगा।